हेलो codekook। तो यार हर वीडियो बनाने से पहले मेरी यही कोशिश रहती है कि आपको ऐसा क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड करूँ कि आप बिगिनर हो या मास्टर, हर कोई यहाँ से कुछ ना कुछ यूजफुल सीख के जाए। तो यार चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करो। तो चलो एक छोटा सा रिकैप ले लेते हैं। तो हमने प्रीवियस वीडियो में क्या देखा, हमने ये देखा कि सिमेंटिक टैग क्या होता है। सिमेंटिक टैग्स में भी हमने स्पेसिफिकली देखा कि कौन से कौन से सिमेंटिक टैग्स होते हैं, राइट। हमने देखा कि हेडर टैग क्या होता है, हाँ हेडर टैग का सिमेंटिक टैग क्या काम करता है। हमने देखा कि एच एच ग्रुप करके सिमेंटिक टैग क्या होता है, उसका क्या काम है, कौन से जगह पे हम हेडिंग यूज करना चाहिए हमें और कहाँ पे हमें एच ग्रुप यूज करना चाहिए। ये सारी चीजें हम मैंने प्रीवियस वीडियो में बहुत अच्छी तरह से बताई। अगर, अगर आपने वो वीडियो नहीं चेक देखी है तो please do check the video, ठीक है। तो आज के टॉपिक से हम शुरू करते हैं। तो आज के टॉपिक में हम देखने वाले हैं और कुछ सिमेंटिक टैग जो मैंने पिछले वीडियो में कवर नहीं किया था और मैंने आपको बोला था कि मैं अगले वीडियो में कवर करने वाला हूं, तो आज वो टॉपिक देखने वाले हैं। हाँ जी हाँ, ये वही टॉपिक है जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बोला था, जो है सेक्शन और article. तो जैसे कि आप देखे होंगे कि कुछ लोग अब आपको बोलेंगे कि जो ये सेक्शन है, article है, ये दोनों सेम ही है, तुम आप कोई भी यूज कर सकते हो, या तो सेक्शन यूज करना है तो सेक्शन, article यूज करना है तो article, ऐसा आपको बहुत बोलेंगे लोग। पर नहीं, सेक्शन और article अब बहुत डिफरेंट है, दोनों अलग चीजें हैं, they are not same. हाँ दिखने में लगती है कि सेम है, ऐसा लगता है कि काम में सेम है, पर नहीं, डिफरेंट है। जैसे कि आप बहुत लोगों को ऐसा लगता है कि आई आई टैग और strong tag both of them are same, क्योंकि वो दोनों, सॉरी आई और आई और emphasis, not I, not strong tag, I and emphasis. तो लोगों को लगता है कि both of them are same because दोनों के दोनों क्या कर रहे हैं कि इटैलिक कर रहे हैं, तो लोग समझते कि दोनों सेम है। पर मैंने आपको अच्छे से बताया हुआ है कि क्या डिफरेंस है, आई में क्या डिफरेंस है, ई एम में क्या डिफरेंस है, राइट। ये सारा चीजें मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया हुआ है, है ना। तो वैसे ही सेक्शन और article में भी डिफरेंस है, बट यही है कि लोगों को, सभी लोगों को पता नहीं है, तो फिर वो बोल देते कि भाई दोनों एक जैसे है, ठीक है ना। तो ऐसा नहीं है। तो कैसा है ना कि पहले जब एच टी एम एल फोर था तब लोग सिर्फ डिव यूज करते थे, राइट, तब सिमेंटिक टैग्स नहीं थे। सिमेंटिक टैग्स इंट्रोड्यूस एच टी एम एल फाइव में कैसे, मैंने आपको पहले बताया कि उनका क्या काम था, क्यों इंट्रोड्यूस हुए, ये सारी चीज़ें तो आपको पहले ही बता चुका हूँ, तो मैं उसमें टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। तो सेक्शन और article, तो इसका मेनली यूज यही है कि अगर सेक्शन है, सेक्शन मतलब क्या कि भाई अगर आपका कोई website है और कुछ पर्टिकुलर थीम रहेगा कि कुछ सिमिलैरिटी रहेगी कंटेंट में, जैसे कि अगर समझ लीजिए एक न्यूज़ की, न्यूज़ की website है, ठीक है, तो न्यूज़ में समझ लीजिए कि न्यूज़ में आपके डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस है, जैसे कि और कोई कैटेगरी हो गई कैटेगरी हो गई जैसे कि अगर मैं बोलूँ न्यूज़ में टॉप ट्रेंडिंग में समझ लीजिए स्पोर्ट्स हो गए या फिर कोई भी स्पोर्ट्स ट्रेंडिंग ये सारे सेक्शंस हो गए राइट तो अभी कैसे कि ये जो सेक्शंस है, अभी सेक्शंस में भी और भी आएँगे। अभी सेक्शंस कैसे है वो इंडिपेंडेंटली मतलब जो टॉप ट्रेंडिंग है उसका स्पोर्ट्स के स्पोर्ट के न्यूज़ से कुछ लेना देना नहीं है right there is no relation between them right तो कैसा होगा कि हम क्या करेंगे कि जो न्यूज़ जो टॉप ट्रेंडिंग न्यूज़ है उसको एक सेक्शन में डाल देंगे और जो हमारा स्पोर्ट्स का है कैटेगरी है वो एक सेक्शन में डाल देंगे। अब फिर क्या होगा कि अगर उसके अंदर भी जाओगे तो अलग अलग पोस्ट रहेंगे आर्टिकल्स रहेंगे राइट न्यूज़ के कि भाई स्पोर्ट्स में गए तो स्पोर्ट्स में डिफरेंट डिफरेंट आर्टिकल्स होंगे कि भाई क्रिकेट या जो भी जो भी आर्टिकल्स रहेंगे। तो अभी वो कैसे होंगे कि अगर वो आर्टिकल्स है तो अभी वो हर एक आर्टिकल के लिए हमें एक, अब यहाँ पे हम सेक्शन यूज़ नहीं कर सकते राइट क्योंकि ये सेमी सेक्शन में है, सिर्फ़ डिफरेंट पोस्ट है राइट जैसे कि आप इंस्टाग्राम पे जाते हो, आपका एक सिंगल अकाउंट रहता है अकाउंट में आप डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट करते रहते हो, पर होता आपके अकाउंट का ही है राइट तो ऐसे ही तो आप सेक्शन में गए तो सेक्शन में कैसे कि डिफरेंट आपने आर्टिकल डाले हुए तो अब वहाँ पे आप article टैग यूज़ करेंगे। तो आर्टिकल्स कैसे है कि थीमेटिक ग्रुपिंग करते हैं। अब सीमेंट अभी मैंने क्या बोला था कि सेक्शन थीमेटिक ग्रुपिंग करते हैं राइट और इनका article कैसा है कि इंडिपेंडेंटली वर्क करता है, उसका कुछ लेना देना नहीं रहता। अभी जैसे कि मैं आपको बताया कि न्यूज़ सेक्शन का, अभी चलिए मैं एक्चुअली आपको प्रैक्टिकली करके बताता हूँ। आपको अभी मतलब थियरी में खास उतना कुछ समझा नहीं होगा कि मैंने क्या बोला कि भाई सेक्शन क्या काम करता है article क्या काम करता है राइट तो मैं क्यों ना आपको सिर्फ़ कोड करके बता दूँ कि क्या, कैसे सेक्शन और article काम करते हैं तो आपको और अच्छे से समझेगा, है ना? तो चलिए शुरू करते हैं। तो उसके लिए हमें क्या कर, पहले क्या करूँगा मैं कि न्यूज़ का भी मैंने आपको न्यूज़ का ही टॉप स्टोरी ये सब बोला तो अभी मैं उसका ही कर देता हूँ, ठीक है? उसका एक एग्जांपल बना देता हूँ। तो मैं क्या करूँगा कि पहले तो एक मेन सेक्शन बनाऊँगा। तो एक सेक्शन बनाने के लिए अब सबसे मेन सेक्शन बनाया हुआ मैंने। अब मैं क्या करूँगा, उस सेक्शन में मतलब क्या लिखूँगा, एक एक काम करते हैं कि मैं एक पैराग्राफ डालते टैग डाल देता हूँ, उसमें लिखूँगा टॉप स्टोरीज टॉप स्टोरीज ऐसे करके लिखूँगा। अब क्या करूँगा टॉप स्टोरीज में मेरे को दो सेक्शन चाहिए। दो सेक्शन यानी एक तो मेरे को न्यूज़ सेक्शन चाहिए और एक चाहिए स्पोर्ट ठीक है? तो अभी मैं क्या करूँगा कि एक सेक्शन बना दूँगा। अभी इधर मैं article यूज़ नहीं कर सकता क्योंकि ये सारी सब टॉप टॉप स्टोरीज है, पर टॉप स्टोरीज में क्या है, एक section is for news and एक सेक्शन is for sports ठीक है? तो अभी मैं यहाँ पे क्या करूँगा कि एक पैराग्राफ टैग डाल दूँगा। सॉरी सेक्शन सेक्शन टैग डालूँगा पैराग्राफ टैग नहीं।
मैं यहाँ पे सेक्शन डालूँगा। तो पहले एक सेक्शन क्रिएट करूँगा। अभी मेरे को जो सेक्शन चाहिए न्यूज़ न्यूज़ के लिए जो सेक्शन चाहिए वो सेक्शन डालूँगा। अब इसमें भी मैं क्या करूँगा कि एक पैराग्राफ टैग डालूँगा तो मैं इसको ही ऑल्ट शिफ्ट दबा के नीचे लेके आऊँगा फिर ऑल्ट से नीचे लेके आऊँगा, है ना? और टॉप स्टोरीज की जगह पे यहाँ पे मैं लिख दूँगा न्यूज़, है ना? तो या फिर न्यूज़ से भी बेटर अगर मैं आप हाँ चलिए अभी इधर फिलहाल के लिए न्यूज़ ही लेते हैं, फिर आपको मैं और भी आगे जाके जब डिटेल्स में बताऊँगा आने वाली वीडियोस में। तो यहाँ पे मैंने न्यूज़ डाल दिया। अभी मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे मैं अभी मेरे को कैसे करना है कि न्यूज़ में डिफरेंट डिफरेंट स्टोरीज है राइट कि भाई कोई अलग अलग जगह पे अलग अलग न्यूज़ेज है राइट उनका कुछ मतलब क्या बोल सकते हैं कि उनका कुछ एक दूसरे से रिलेशन नहीं है। जैसे कि अगर कुछ एक स्टेट में हुआ कुछ न्यूज़ एक दूसरे स्टेट में उनका उनका कुछ रिलेशन नहीं है। दे आर इंडिपेंडेंटली डिफरेंट है वो, है ना? उनका कुछ रिलेशन नहीं है। अब कैसे कि न्यूज़ है, पर वो सारी न्यूज़ेस है तो वो एक सेक्शन में आनी चाहिए। पर अभी वो इंडिपेंडेंट है तो उसके लिए हम सेक्शन यूज़ नहीं कर सकते। तब हम क्या करेंगे? article यूज़ करेंगे। राइट तो अब यहाँ पे article यूज़ करूँगा और article में यहाँ पे क्या कर दूँगा? मैं सिर्फ़ जैसे अभी फ़िलहाल के लिए यहाँ पे सॉरी हाँ यहाँ पे मैं क्या करूँगा? सिर्फ़ ऐसे लिखूँगा। एक काम करते हैं स्टोरी वन लिखते हैं। स्टोरी वन ठीक है? और मैं इसको कॉपी करते जाऊँगा उधर स्टोरी टू स्टोरी थ्री ऐसे करके ये लिख दूँगा, है ना? सेक ये कर दिया मैंने एक सेक्शन बना दिया जो न्यूज़ के लिए। अब मैं क्या करूँगा कि ऐसे ही सेम सेक्शन में क्या करूँगा, इसको ही मैं ऑल्ट शिफ्ट दबाया ऑल्ट शिफ्ट और डाउन एरो से कॉपी करूँगा और एक सेक्शन बना दिया मैंने। अब इस सेक्शन को मैं लिखूँगा स्पोर्ट्स करके लिखूँगा, ठीक है? स्पोर्ट्स और स्पोर्ट्स में भी स्टोरी वन टू थ्री ठीक है? यहाँ पे भी article आएगा। अब यहाँ पे समझ रहे कि मैंने सेक्शन क्यों यूज़ किया? कि सेक्शन यहाँ पे अभी आप समझ लीजिए कि ये article अपने आप में अलग अलग article है। यहाँ पे कैसे हो सकता है स्पोर्ट्स में एक क्रिकेट का होगा, एक कबड्डी का, एक फुटबॉल का होगा। अपने आप में इंडिपेंडेंट है। ये article का इससे कुछ रिलेशन नहीं है, ये article का तीसरे article से कुछ रिलेशन नहीं है। वैसे यहाँ पे article वन स्टोरी वन का रिलेशन स्टोरी टू से कुछ नहीं है स्टोरी टू का रिलेशन स्टोरी थ्री से कुछ नहीं है। तो इसलिए यहाँ पे हम article यूज़ कर रहे हैं। बट यहाँ पे हम सेक्शन क्यों यूज़ कर रहे हैं? सेक्शन इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि ये सारी न्यूज़ेज है और ये सारे समझ रहे स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स रिलेटेड आर्टिकल्स है, ठीक है? ये स्पोर्ट रिलेटेड article है, इसलिए उनको एक सेक्शन में डाला है मतलब ग्रुपिंग कर दिया क्योंकि वो एक सिमिलर टाइप के कैटेगरी है, समझ रहे? काइंड ऑफ़ आप बोल सकते हो कि कैटेगरी को हम कर रहे हैं, वैसे तब जाके हम सेक्शन में डाल रहे हैं, ठीक है ना?
और यहाँ पे टॉप स्टोरीज था तो टॉप स्टोरीज के लिए हमने एक पूरा एक सेक्शन बना दिया। अभी यहाँ पे भी ऐसा हो सकता है कि इसके नीचे और एक सेक्शन हो जो ट्रेंडिंग सेक्शन हो राइट ऐसे आप डिफरेंट सेक्शंस बना सकते हैं। तो अभी आपको डिफरेंस समझ में आ रहा है कि article और article और सेक्शन में डिफरेंस क्या है। article मेनली कैसे रहते हैं? इंडिपेंडेंट रहते हैं अपने आप में, ठीक है? और रीयूजेबल रहते हैं। और सेक्शंस का क्या रहता है कि वो कंटेंट को आप कोई भी कंटेंट को ग्रुप करने के लिए यूज़ होता है मेनली है ना? तो यही ज़्यादा डिफरेंस है। आप जैसे जैसे कोड करते जाएँगे आगे आगे तो और भी अच्छे से आपको समझते जाएगा कि सेक्शन article में क्या डिफरेंस है है ना? सो, आज के वीडियो में यही और भी सिमेंटिक टैग्स बाकी हम आने वाले वीडियो में कवर करेंगे। So until then see you good bye stay tuned bye bye.